परिचय नमस्कार दोस्तों, हमारे पास निम्बू, करेला और चीनी है, इन में से ये कुछ खादे पदार्थ खट्टे लगते हैं, कुछ कड़वे, कुछ मीठे और कुछ नमकीन लगते हैं खादे पदार्थों का खट्टा, कड़वा, मीठा और नमकीन स्वाद, उन में उपस्थित अमल, क्षारक और लवन के कारण होता है सत्रवी शताबदी में रसायनगे रॉबर्ट बॉयल ने सबसे पहले पदार्थों को अमल और क्षारक के रूप में नाम दिया था इस पार्थ में आप अमल, क्षारक और लवन की विशेश्टाओं के बारे में पढ़ेंगे उद्देश्य इस पार्थ के अंत में आप निम्ने करने में सक्षम हो जाएंगे अमल, क्षारक और लवन को परिभाशित करना अमल और क्षारक की विशेश्टाओं पताना अमल के बारे में जानना हम में से बहुतों को पदार्थों का खटा स्वाद पसंद है आपने ध्यान दिया होगा कि जब हम जूस को पीते हैं तो इसका स्वाद खटा होता है साधारन तोर पर खटा लगने वाले पदार्थों में अमल यानी एसिड होता है कुछ खादे पदार्थों में सिट्रिक अमल होता है जिसका स्वाद खटा होता है एसिड शब्द की उत्पत्ति लेटिन शब्द एसियर से हुई है जिसकार्थ होता है, खट्टा प्रकृति में पाये जाने वाले अमल अमल प्रकृतिक पदार्थों जैसे फल और सबजियों में पाया जाता है क्या आपने कभी सुना है कि चीटी या मदुमक्खी के डंक में अमल होता है जिसके कारण त्वाचा में जलन महसूस होती है विभिन्न खादय पदार्थों में विभिन्न प्रकार के अमल होते हैं संत्रा, अंगूर, नारंगी, नीबू इत्यादी जैसे सैट्रस फलों में सिट्रिक अमल होता है हमारी रसोई में पाया जाने वाला सिर्का तनू-एसिटिक अमल होता है अम्रूद, संत्रा, रजभरी इत्यादी में एस्कॉर्पिक अम्ल पाया जाता है मैलिक अम्ल बहुत से फलों में पाया जाता है सेब में एस्कॉर्पिक अम्ल काफी अधिक मात्रा में होता है ज्यादा तर बच्चों को ज्यादा पनीर वाला पिज़ा पसंद होता है हम प्रदी दिन अपने कपड़े साबुन से धोते हैं, क्या आप जानते हैं कि यह किस प्रकार का विलियन है? साबुन का घूल स्वाद में कड़वा लगता है और हतेली पर अगड़ने पर यह चिकनाई का एहसास देता है, क्यूंकि इसमें ख्यारक है अताफ वो पदार्थ जिनके जलिये विलियन का स्वाद कड़वा और चिकनाई भरा होता है, उन्हें क्षारक कहते हैं जल में घुलनशील क्षारकों को अलकली कहते हैं एलकली शब्द अर्भी शब्द अलकली से बना है, जिसकार्थ है राख, जो इसके एलकाइन पदार्थ के मूल स्रोथ को इंगित करता है दैनिक जीवन में क्षारक चात्रो, चूने का रासाइनिक नाम है केल्शियम हैड्रॉकसाइड जल में चूने को घोल कर, चूना पानी का निर्माण किया जाता है दूदिया मैगनीशिया एक औशदी है, जो आहर की पाजन में सहायता करती है इसमें मैगनीशियम हाइड्रॉकसाइड होता है, जो ख्षारक होता है जब आपकी माँ खिड़की साफ करती है, तो वो जिस विलियन का प्रियोग कर रही होती है, उसे हतेली पर लीजिए और महसूस कीजिए आप अपनी हतेली पर चिकनाई महसूस करेंगे वो इसलिए क्यूंकि क्लीनर अमोनियम हाइड्रॉकसाइड से बनते हैं, जो ख्षारक होते है हम विद्याले में ब्लैक बोर्ड पर लिखने के लिए खड़िया यानी चौक का प्रियोग करते हैं ये अमल है या ख्षारक है जोग जब जल में घुलती है तो ख्षारक ये विलियन बनती है रासाइनिक रूप से इसे कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं लवन क्या आप जानते हैं कि चीटी के डंग के स्थान पर बेकिंग सोडा लगाने से आपको आराम मिलता है ऐसा इसलिए क्योंकि बेकिंग सोडा चीटी के दंश को निश्प्रभावी कर देता है अब हम जानते हैं कि अमल या ख्षारक क्या होता है आईए जाने कि अमल और ख्षारक को मिलाने से क्या होता है एक अमल या ख्षारक मिलकर लवन और जल प्रदान करते हैं आईए हम निम्न प्रयोग करें। थोड़े से फिनाल फतिलिन को तनों हाइड्रोक्लोरिक अमल में मिलाएं। अमली ये विलियन में सूचक रंग हीन रहता है। फिर हम सोडियम हाइड्रोक्साइट का थोड़ा अंश मिलाते हैं। एक निश्चित बिंदु पर सूचक अपना रंग बदलता है। इसकार्थ है कि अमल को सोडियम हाइड्रोक्लोराइट ने पूर्णता उदासीन कर दिया है। और कुछ अफशेशी हाइड्रोक्साइट विलियन में उपस्तित हैं। इस अभिक्रिया से लवन, सोडियम क्लोराइट और जल उत्पन्न होता है। अमलों और क्षारों की अभिक्रिया को उदासीनी करण अभिक्रिया भी कहते हैं। हमारे दैनिक जीवन में उदासीनी करण। कभी-कभी हम अपने पेट में जलन महसूस करते हैं। ऐसा क्यों होता है। हमारे अमाशे में हाइड्रोक्लोरिक अमल यानि HCl स्रावित होता है। ये एक शक्तिशाली अमल होता है जो आहार पाचन में हमारी सहयता करता है। लेकिन अमल के अत्यधिक स्राव से पेट में जलन होती है। इस जलन से रहत पानी के लिए एक प्रती अमल लिया जाता है। प्रती अम्ल में ख्षारक होता है जो पेट के अत्रिक्त अम्ल को उदासीन कर देता है हम जिस म्रिदा को क्रिशी के लिए उप्योग करते हैं वो भी अपनी प्रकृती में अम्लिय या ख्षारिय हो सकती है ख्यारिय मृदा में जैविक पदार्थ मिलाए जाते हैं, जो अमल निर्मुक्त करते हैं, इस तरह मृदा उदासीन हो जाती है बहुत से कारखाने अमलिय अप्षिष्ट निर्मुक्त करते हैं, जो जलाशयों के पानी में गिरने के बाद उन्हें क्षथी पहँचाते हैं परिणाम सरूप जलिय जीवों की मृत्य हो जाती है, अताहा अमलिय अप्षिष्ट के निस्तारण से पहले वने एक शारक जैसे बुझे हुए चूने से उदासीन किया जाता है सारांच आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं अमल वो पदार्थ होता है, जिसका जलिय विलियन स्वाद में खटा होता है जब अमल क्षारक के साथ अभिक्रिया करता है, तो लवन प्राप्थ होता है अमल और क्षारक की अभिक्रिया को उदासीनी करण कहते हैं उदासीनी करण का हमारे दैनिक जीवन में महतपून भूमी का निभाता है प्रफ्टरी